दोस्तों, बहुत अच्छा लगता है जब हम किसी की कंपनी में जाते हैं और देखते हैं इस तरह से प्लेट निकलते हुए, बिल्कुल फिनिशिंग और एकदम साफ़ सुथरा। ऐसे देखने पे हमें भी मन में ये लगता है कि काश हमारी भी मशीन इस तरह से चलता और ऐसे फिनिशिंग में काम होता। तो इस तरह की सोच अगर आप रखते हैं और आप भी इस बिज़नेस को करते हैं और आप भी चाहते हैं कि आपका भी मशीन इस तरह से चले, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। आज हम आप सबको इस वीडियो के माध्यम से ये पूरी जानकारी आपको देंगे और वो पूरी सेटिंग बताएंगे कि कैसे आप अपने मशीन को इस तरह से चला सकते हैं और बिल्कुल फिनिशिंग से अपना माल बना सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस तरह से आपको माल बनाने के लिए ये जो हम वीडियो में दिखा रहे हैं, थाली मेरा इतना फ्रेश निकल रहा है, तेरह इंच का थाली है और कोई बंदा यहाँ पे नहीं है और कंटिन्यू मशीन चल रहा है। तो इस तरह से आपको चलाने के लिए आपको थोड़ा सा नॉलेज की ज़रूरत है और वो क्या-क्या मशीन की सेटिंग की ज़रूरत है और वो क्या-क्या सेटिंग करना है मशीन में वो हम आपको बताते हैं। तो वीडियो को स्किप ना कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें। भाई लाइक करने में और सब्सक्राइब करने में आपका पैसा नहीं लगता है, लेकिन जहाँ तक है कि आपको फ़ायदा ही होता है। अगर यदि आप लोग लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, हमें पसंद आता है तो हम और भी वीडियो बनाते हैं, तो वो आप लोग को ही फ़ायदे का काम होता है। क्योंकि हम तो जितना झेलें इस काम में उतना झेलें ही, लेकिन अब अगर हम इस तरह का वीडियो बना के आप लोग को देते हैं तो आप लोग को उतना परेशानी नहीं झेलना पड़ेगा जितना कि हम इसमें झेले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन सी वो सेटिंग करना होगा जिससे कि मेरा प्लेट अच्छे से कटे और बिल्कुल फ्रेश से कटे, रुके ना। क्योंकि कंप्लेन आ रहा था मेरे पास में कि प्लेट मेरा साफ से नहीं कटता है और वो रद्दी उसमें लगा रह जाता है। तो उसके लिए आपको दो तीन सेटिंग करना होगा और क्या-क्या सेटिंग करना है वो आप कॉपी पेन लेके बैठे नोट करते जाएं। और एक चीज़ आप ध्यान रखना कि इतना बारीक से कोई भी आपको नहीं बताएगा, इतना बारीकी से तो कोई मशीन जो बेचता है वो भी नहीं बताता है कि आपको कैसे इस काम को करना है। लेकिन हम आपको इतनी बारीक से बताते हैं कि इतना बारीकी से अगर कोई किसी को बता दे ना तो कोई भी बंदा इस बिज़नेस में फैल नहीं होगा, हर कोई सक्सेस हो जाएगा। लेकिन बहुत लोग हैं कि हमारी बातों को विश्वास भी नहीं करते हैं और जो लोग करते हैं उन लोगों का काम अच्छे से चल भी रहा है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। पहला तो सेटिंग ये करना होगा कि मशीन का बेल्ट चेक करना है कि अगर यदि आपका मशीन का बेल्ट लूज है तो आपको पहले उसको टाइट करना है। बेल्ट टाइट करने के लिए मेरा एक वीडियो डला हुआ है SSM Guru चैनल पे, आप उस पर जाकर देख सकते हैं। और ना तो इसमें भी हम आपको दूसरा वीडियो दे देंगे कि कैसे आपको बेल्ट को टाइट करना है।
बेल्ट टाइट करने से आपका क्या-क्या इसमें मशीन में चेंजिंग आ जाएगा हम ये भी बताते हैं। जैसे आप बेल्ट टाइट करते हैं वैसे ही आपका जो डाई में है प्रेशर जो होता है उसका पावर बढ़ जाता है। जैसे कि अगर बेल्ट लूज है और अगर आप प्रेशर बढ़ाते हैं तो डाई पे डाई बैठ जाता है जाके, वो फिर नहीं रनिंग ले पाता है। तो डाई में धार होते हुए भी प्लेट साफ से नहीं कटता है। और अगर यदि आप ब्लेड को बेल्ट को टाइट करते हैं तो बेल्ट टाइट करने के बाद प्रेशर का ताकत बढ़ जाता है। तो अगर यदि आप ज़्यादा भी प्रेशर देते हैं मशीन पे तो भी आपका मशीन जाम नहीं होगा। लेकिन ज़्यादा नहीं देना है, हमें चेक करना है कि यदि हमारा प्लेट कम प्रेशर में सही से कटिंग हो रहा है तो उतना पे ही चलाना है। ये ना हो कि अगर बेल्ट टाइट कर दिए तो फुल प्रेशर दे दिए ताकि मशीन में करेंक रुक के चले। और आपको ये भी पता करना है कि आपका मशीन में जाम तो नहीं चल रहा है। वो कैसे पता करना होगा कि जब आप बेल्ट को टाइट करेंगे और प्रेशर अगर ज़्यादा देंगे तो मशीन जब डाई चलेगा तो डाई पे डाई जब बैठेगा तो करेंक को आपको देखना है कि करेंक हल्का सा जब नीचे आता है डाई तो थोड़ा सा रुक के तो नहीं ऊपर जा रहा है। अगर हल्का रुक करके जा रहा है ऊपर तो उसको दाब को आपको कम करना है। ये सारी बात नोट करना आप, क्योंकि ये बहुत ही पॉइंट वाली बात है। छोटी सी छोटी जानकारी आपको इस मशीन को लिए रखना होगा। अगर आप नहीं रखते हैं तो उसमें आप बहुत परेशान हो सकते हैं। तो ये हो गया। और बेल्ट टाइट करने के बाद आपको वो चीज़ देख लिए, वो अगर यदि आपका वो हो रहा है करेंक जाम तो प्रेशर को कम कर देना है, नॉर्मली ही चलाना है। यदि वो टाइट होने के बाद भी, जैसे कि मशीन रुक के चल रहा है तो रुक के चलने के बाद भी अगर नहीं करता हो तब आप समझना कि आपका डाई जो है वो धार ख़त्म हो चुका है। और बेल्ट टाइट करने के बाद उसके बाद भी नहीं होता है तो आपको क्या करना होगा कि मशीन के डाई के जो अंदर स्प्रिंग होता है, हर डाई में तीन नट या चार नट कसा होता है जिसमें हम लोग धार लगाते हैं, उसके अंदर में स्प्रिंग दिया होता है। आपको उस स्प्रिंग को क्या करना होगा, अगर आप थाली चला रहे हैं तो उसमें चार स्प्रिंग होता है, वो चारों स्प्रिंग को एक एक राउंड या आधा आधा राउंड कटवा देना होता है। आधा आधा राउंड कटवाना है, उसके बाद लगाना है, ज़्यादा नहीं काटना है। अगर ज़्यादा काट दोगे तो डाई में ढीला भी स्प्रिंग हुआ तो दिक्कत होगा। तो स्प्रिंग को पहले आधा राउंड काटना है, उसके बाद चेक करना है, देखना है हमें कि सुधार हुआ पहले से कि नहीं। अगर थोड़ा सुधार हो गया, थोड़ा और है तो उसको थोड़ा सा और छोटा कर देना है स्प्रिंग को, उसके बाद फिर आपको लगाना है। उसके बाद भी नहीं होता है तो आपको जो नीचे का प्लेट होता है जिस पे हम लोग डाई रखते हैं, उसका पैर जो चारों होता है दिया हुआ नट बोल्ट कसा होता है, उसमें प्लेट डाला होता है, वो आपको चेक करना है कि मेरा चारों तरफ से बराबर है या नहीं है। वो आपको बराबर होना चाहिए। वो कैसे होगा, आपको कोई सीख या तिल्ली या कुछ भी आप जितना बड़ा आपका प्लेट है, नीचे से चार पाँच इंच गैप होता है जब लोहा जो जिस पे हम डाई रखते हैं तो वहाँ से चार पाँच इंच ऊंचा प्लेट होता है। तो चारों नट पे प्लेट को टाइट किया जाता है या स्प्रिंग पे किया जाता है। तो आपको देखना है कि आपका जो प्लेट है चारों साइड से एक समान है या नहीं। यदि आपका प्लेट एक समान नहीं है तो आपको उसको पहले एक समान करना है, एक बराबर करना है, एक लेवल पे लेकर के आना है, उसके बाद चलाना है। 110% हम आपको बता रहे हैं, यदि आप ये सारी ट्रिक को अपनाते हैं तो आपका ये मशीन जो है इतना फ्रेश चलेगा, इतना फिनिशिंग माल निकलेगा कि आप उतना सोचे भी नहीं होंगे। और यदि आपको उसके बाद भी कोई डाउट होता हो या कुछ समझने में प्रॉब्लम आ रहा हो तो आप हमारी फैक्ट्री आके विजिट कर सकते हैं, सीख सकते हैं और समझ सकते हैं काम को। एक चीज़ आपको हम क्लियर कर दें कि भाई अगर यदि आप लोग के मन में कोई डाउट हो, क्योंकि हम जो बोलते हैं खुला बोलते हैं, हम छुपा के नहीं बोलते कि यदि आप कहीं से कुछ काम सीखते हैं, वीडियो देख के आपको फोकट में काम सीखना है, और यदि आप कहीं पे जाके सीखते हैं तो उसको आपको चार्ज देना ही होगा, क्योंकि जो जानकारी हम पाँच साल में जुटाए हैं वो जानकारी आपको हम पाँच मिनट में दे रहे हैं। तो आप ये ना समझें कि पाँच मिनट में आप इतना चार्ज कर रहे हैं, आप ये समझें कि कितना बड़ा एक्सपीरियंस है इनके पास में और कितना एक्सपीरियंस हमें ये दे रहे हैं। अगर यदि आप एक बार काम सीखते हैं और सीखने के बाद यदि आप उससे लाख दो लाख कमाते हैं तो आप हमें देने नहीं आएंगे दोबारा। एक ही बार जो चार्ज होगा सीखने का वही चार्ज आपसे हम सिर्फ मांगते हैं, और उसमें भी अगर आपको प्रॉब्लम होता है तो भाई कैसे काम करोगे आप, क्योंकि कोई भी बंदा आपको वैसे नहीं सिखाएगा बिना पैसे का, क्योंकि भाई जो चार्ज है वो तो आपको पे करना ही होगा। हमारा भी समय लगेगा आपको हम सिखाएंगे तो, और जो भी समय मेरा लगेगा तो मेरा भी समय कीमती है भाई। अगर यदि हम एक घंटा भी कहीं पे जाते हैं तो मेरा दो तीन हज़ार रुपये मेरा समझ लो आप काम हो जाता। अगर हम एक घंटे का मार्केट के लिए हम निकल गए और एक घंटे में हम अगर दो पार्टी से ऑर्डर लेकर के आ गए तो मेरा कम से कम नहीं भी तो चार पाँच हज़ार छः हज़ार का मेरा प्रॉफिट हो जाता है। लेकिन हम आपसे उतना नहीं मांगते कि आप हमें छः हज़ार दें दस हज़ार दें, लेकिन जो जायज़ बनता है वो तो आपको करना होगा, क्योंकि हम भी आखिर हम भी इस काम को सीखे हैं तो मिस्त्री बुलवा बुला के सीखते थे, उसको चार हज़ार पाँच हज़ार तक उसको देते थे। उसके बाद वो भी यहाँ आता था और हमारा मशीन ठीक करता था, तो वो भी जो चार्ज वो लेता था वो घंटा दो घंटा का लेता था, और वो हमें सिखाने नहीं आता था, मेरा मशीन बनाने वो आता था। तो उससे हम देख देख के और हम सीखते थे। तो आखिर में जो भी मेरा समय लगता है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, उसका तो चार्ज आपको पे करना ही होगा।
तो यदि आपको इस तरह का वीडियो चाहिए या कुछ सीखना हो तो आप वीडियो से सीख सकते हैं। और यदि आप यहाँ पे आके सीखना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ आके भी सीख सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, आप आके सीख सकते हैं। और जितना दिन आपको सीखना हो, दस दिन, पंद्रह दिन, महीना दिन, आप यहाँ रह के सीख सकते हैं। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।